झुर्रियाँ या wrinkles बढ़ती उम्र का एक साइन है, लेकिन वक्त से पहले हाथ और पाँव पर झुर्रियों का आ जाना, जिल्द की खुश्की, ड्राइनेस, जिल्द का पतला होना, थिनर स्किन और स्किन इलास्टिसिटी का कम होना है। जिल्द की ये अलामात हाथ और पाँव को धूप का ज़्यादा सामना या एक्सेसिव सन एक्सपोजर की वजह से होता है। धूप से आने वाली यूवी रेडिएशन स्किन कोलेजन और इलास्टिन को नुकसान पहुंचाती हैं और जिल्द को पतला, कमज़ोर बना देती हैं। नतीजतन झुर्रियाँ एक और अहम वजह है रिपीटिव एक्सफोलिएशन या जिल्द पर बार बार केमिकल फार्मूला स्क्रब्स का इस्तेमाल करना। ये अमल हमारी जिल्द से फैट सोलुबल विटामिन्स खींच लेता है जो खुश्की, ड्राइनेस और फ्लेकीनेस का बाइस बनते हैं, जिससे अल्टीमेटली जिल्द क्रीज हो जाती है। अब बात करते हैं सबसे अहम और इग्नोर की जाने वाली वजह जो है डिहाइड्रेशन। स्किन पर खुश्की, ड्राइनेस और लाइन पर जाना इस बात की भी अलामत है कि आपके जिस्म में पानी की मिकदार, वाटर कंटेंट कम है। कोशिश करें कि दिन में तकरीबन आठ ग्लास पानी का इस्तेमाल किया जाए और पानी जो सबसे इम्पॉर्टेंट एलिमेंट है हमारे जिस्म का, इसकी क्वांटिटी मेंटेन की जाए। अब बात कर लेते हैं झुर्रियों की homeremedies की। इसके लिए आपको DIY hand and feet scrub तैयार करना है। इस हैंड स्क्रब की मदद से अपने हाथ और पाँव की डेड स्किन को उतार लें। स्क्रब से 10 मिनट तक मसाज करें। स्क्रब बनाने का तरीका कुछ ऐसा है कि एक चम्मच हनी यानी शहद, दो से तीन कतरे लीमू का जूस, एक चुटकी हल्दी और एक चम्मच कोकोनट ऑयल का इस्तेमाल करें। मसाज के बाद इसे स्पंज से साफ कर लें और अब बढ़ें लास्ट स्टेप की तरफ जो है हैंड एंड फीट मास्क। ये वन स्टेप मास्क है जिसमें अंडे की सफ़ेदी लें, इसे चम्मच की मदद से मिक्स कर लें। जैसे ही पेस्ट लाइक कंसिस्टेंसी में आ जाए इसे अपनी स्किन पर अप्लाई करें और 20 मिनट तक लगा रहने दें। इसके बाद ठंडे पानी से हाथ धो लें। अब किसी भी अच्छे ऑयल बेस्ड क्रीम या पेट्रोलियम जेली का इस्तेमाल करें। रात को सोने से पहले आलमंड ऑयल हाथ और पाँव पर लगाएं और हाथों के लिए ग्लव्स और पाँव के लिए सॉक्स का इस्तेमाल करें। कि दिन के वक्त सनस्क्रीन का लाजमी इस्तेमाल करें। ऐसा सनस्क्रीन जो मिनिमम एस पी एफ 25 हो। पंद्रह दिन के इस्तेमाल से अपने हाथों और पाँव को नई ज़िंदगी दें और wrinkles से दूर करें। ऐसी ही इन्फॉर्मेटिव वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन प्रेस करना ना भूलें। Thank you for watching.